गर्मियों का मौसम आते ही बड़े हो या बच्चे, लस्सी हर किसी को पसंद आती है। और लस्सी अगर चार अलग अलग फ्लेवर्स में और वो भी मार्केट स्टाइल जैसी बनी हो तो मज़ा उसका दुगना हो जाता है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ सृष्टि और आज मैं आप लोगों के लिए चार अलग अलग फ्लेवर्स के लस्सी की रेसिपी लेके आई हूँ। साथ ही साथ मैं आपको एक छोटा सा सीक्रेट बताऊँगी जिससे कि आप भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल वाली लस्सी बना करके रेडी कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी की रेसिपी को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बनाएंगे केसर पिस्ता लस्सी। इसके लिए एक बाउल में मैंने डाल लिया है एक कप जितना दही और ये बिल्कुल गाढ़ा वाला दही है। और यहाँ पर मैं हैंड विस्क का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मथानी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको खूब अच्छे से फेंटना है। अभी हम पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, पहले हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि इसका टेक्सचर एकदम स्मूथ हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो चम्मच जितना चीनी और 10 से 12 यहाँ पर केसर के स्ट्रैंड्स डाल देंगे। साथ में कटे हुए पिस्ता भी डाल देंगे और थोड़ा सा बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए। तो यहाँ पर केसर और पिस्ता और चीनी मैंने डाल लिया है। वापस से इसे मिला लेंगे ताकि जो दही है वो और ज़्यादा स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पर जो दही है वो बिल्कुल अच्छे से फिट गई है और अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे दो चम्मच जितना पानी। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून पानी ऐड किया है, साथ में चार बर्फ़ के टुकड़े भी मैंने ऐड कर दिए हैं और इसको वापस से अच्छे से मिला लेंगे। और बर्फ़ भी पिघल करके पानी हो जाती है, इसलिए हमने इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड किया है। साथ ही साथ क्योंकि हम मार्केट स्टाइल वाली लस्सी बना रहे हैं तो वो थोड़ी सी क्रीमी और थिक होती है, तो इसलिए हमने इतना ही पानी डाला है। फिर भी मैं आपको ये देखिए कंसिस्टेंसी चेक करा देती हूँ, बहुत ज़्यादा पतली नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है, परफेक्ट एकदम मार्केट स्टाइल जैसी है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक ग्लास में हमने इसको सर्व कर लिया है और ऊपर से थोड़े से जो कटे हुए पिस्ता बचे थे वो हम इसमें डाल देंगे और कुछ केसर के स्ट्रैंड्स भी डाल देंगे। तो यहाँ पर ये हमारी केसर पिस्ता वाली लस्सी बन करके रेडी है और दिखने में जितनी अच्छी लग रही है ना, टेस्ट में भी उतनी ही ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पर अब हम बना लेते हैं रोज़ लस्सी। इसके लिए मैंने एक कप जितना दही लिया हुआ है, साथ में डाल देंगे एक चम्मच जितनी चीनी और टू टेबल स्पून जितना रोज़ सिरप। यहाँ पर मैंने रूह अफ़ज़ा का यूज़ किया है, आपको जो भी अवेलेबल हो रोज़ सिरप आप उसका यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है तब तक जब तक कि जो दही है वो एकदम स्मूथ कंसिस्टेंसी में आ जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने चीनी एक चम्मच सिर्फ इसीलिए यूज़ की है क्योंकि यहाँ पर रोज़ सिरप भी काफ़ी ज़्यादा मीठा होता है, तो ज़्यादा मिठास ना हो जाए इसलिए चीनी को सिर्फ एक ही चम्मच रखेंगे। दही अच्छे से फिट चुकी है तो अब मैंने यहाँ पर चार आइस क्यूब्स डाले हैं एंड दो बड़े चम्मच जितना यहाँ पर पानी डाल दिया है और वापस से इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है।
तो यहाँ पर ये देखिए, ये सारा मिक्स हो गया अच्छे से और इसका जो टेक्सचर है वो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। तो चलिए अब हम इसे ग्लास में सर्व कर लेते हैं और यहाँ पर मैं थोड़ी सी सूखी हुई गुलाब की पत्तियाँ यूज़ कर रही हूँ। ये देसी गुलाब की पत्तियाँ हैं, हंड्रेड परसेंट एडिबल है, यानी कि इन्हें खाया जा सकता है। तो यहाँ पर ये रोज़ लस्सी हमारी बन करके रेडी है। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर बना लेते हैं प्लेन मलाई वाली लस्सी। इसके लिए फिर से मैंने एक कप जितना दही लिया हुआ है, साथ में डाल देंगे दो चम्मच जितना यहाँ पर चीनी। उसके साथ मैंने यहाँ पर यूज़ किया है केवड़ा जल। तो ये एसेंस है, इसको सिर्फ दो बूंद डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। साथ में कटे हुए मैंने यहाँ पर बादाम डाल दिए हैं और इन सारी चीज़ों को डाल करके मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास केवड़ा एसेंस ना हो तो गुलाब जल डाल दीजिएगा, लेकिन दोनों में से एक चीज़ ज़रूर से डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है तब तक जब तक कि जो दही इस तरीके से स्मूथ हो जाए तब तक के लिए। फिर यहाँ पर डाल देंगे थोड़े से आइस क्यूब्स और साथ में डाल देंगे टू टेबल स्पून जितना पानी और वापस से इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर ये बन करके रेडी है और चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसको ग्लास में मैंने सर्व कर लिया है और ऊपर से हम डाल देंगे थोड़ी सी घर की फ्रेश मलाई जो कि दूध के ऊपर आती है और उसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़े से कटे हुए बादाम जो हमने बचा के रखे हुए थे। तो यहाँ पर ये हमारी प्लेन मलाई वाली लस्सी बन कर के रेडी है। बहुत इजी है इसको बनाना और साथ ही साथ टेस्ट में भी बहुत अच्छी लगती है। गर्मियों के मौसम में आम भी हर किसी को पसंद आता है, इसलिए हम बनाने जा रहे हैं मैंगो लस्सी। इसके लिए मैंने लिया हुआ है एक कप जितना दही, साथ में मैंने एक आम को मिक्सर जार में इस तरीके से ब्लेंड कर लिया था, तो उसका ये जो प्यूरी बना है वो हम यहाँ पर ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच जितना प्यूरी ले लिया है। साथ में हम ऐड कर देंगे ढाई चम्मच जितनी चीनी, क्योंकि आम जो है वो कभी-कभी खट्टा भी होता है हल्का सा, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें चीनी एडजस्ट करें। और साथ में मैंने यहाँ पर डाल दिया था एक चुटकी जितना हरी इलायची का पाउडर। आम और इलायची साथ में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो इसलिए इसको ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और वापस से हमें इसको विस्क कर लेना है तब तक जब तक कि जो दही है वो एकदम स्मूथ हो जाए। तो वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने एक सीक्रेट की बात की थी कि बाज़ार में जो लस्सी बनती है वो कैसे इस तरीके की एकदम क्रीमी बनती है। देखिए उसका एक बहुत छोटा सा सीक्रेट है, वो लोग कभी भी मिक्सर जार का यूज़ नहीं करते हैं लस्सी बनाने के लिए। हम लोग यूजुअली घर में क्या करते हैं कि मिक्सर जार में दही को फेंट लेते हैं, उससे क्या होता है कि दही एकदम पतली हो जाती है। अगर आपको बाज़ार जैसी परफेक्ट क्रीमी कंसिस्टेंसी चाहिए तो या तो आप इस तरीके के हैंड विस्क का यूज़ कीजिए या फिर हम सभी के घरों में जो लकड़ी की मथानी होती है उसका यूज़ कीजिए, तो उससे आपको एकदम परफेक्ट इसी तरीके का कंसिस्टेंसी मिलेगा। यहाँ पर मैंने उसमें चार आइस क्यूब्स और थोड़ा सा पानी मिला दिया था और इसको हमने सर्व कर लिया है। ऊपर से थोड़े से आम के पल्प के साथ इसको डेकोरेट कर देंगे इस तरीके से। आप चाहें तो आम के टुकड़े भी इसमें डाल सकते हैं।
तो यहाँ पर ये हमारी मैंगो लस्सी बन करके रेडी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज के चारों लस्सी की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। दो और इम्पॉर्टेंट टिप है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी। फ़र्स्ट ये है कि दही में कभी भी शुरुआत में पानी मत मिलाइएगा, पहले दही को अच्छे से फेंटिएगा, उसके बाद ही उसमें पानी मिलाइएगा। उससे दही का जो टेक्सचर है वो स्मूथ बना रहता है। और साथ ही साथ दूसरा इम्पॉर्टेंट टिप क्या है कि अगर आप घर की दही का यूज़ कर रहे हैं जो थोड़ी सी पतली होती है, तो आप चाहें तो पानी को स्किप कर दीजिएगा और सिर्फ बर्फ़ के टुकड़े डालिएगा। तो इस लस्सी की रेसिपी को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा और अगर पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। Till then stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.